तुने रशासेंटर की तरफ से, महानगर पालिका की तरफ से, लेबर डिपार्टमेंट की तरफ से, उस दुकानों के उपर कारवाई की गई थी. इनका गुनाह ये था कि ये लोगों ने 11 बजे की जगा समवा ग्यारा बजे तक दुकान चलाई, शाड़े ग्यारा बजे तक दुकान चलाई, इनकी दुकानों को सील कर दिया गया था, एक अंताजे के हसाब से 1200 के तरीब दुकाने है, ऐसा बताते हैं, कि जिन्तों 56 है, तो ये दुकानों को सील किया गया था, आठ तारीक से, आठ में से ये दुकाने सील है, आज एक जून है, यानि कि इतना बड़ा ऐसा कौन सा गुना किये थे, कि मतलब उनको इस तरहा कटगरे में खड़ी किया जा रहा है, और एक जैसा घिनावना कोई अपराद करता है, चाहे सुपड़िस विनंती की थी, इस साहब इनको जो भी छोट इमनोची फाइन है, वो घॉन ले दी जगा, पीकर इनसे अगर कोई गल्ती हुई है, तो उनकी मजबूरी थी, यूंका पेट भरने के लिए, उनके पास काम करने वाले खर्मचारी उनका पेट भरने के लिए, उन के दुकान को सकती हैं to 70 जवा दुकाanie help थैज़ा कि अगर के में इसके और उसके आपेणड़ करिए उसको इतने दिना आपने शील करके सुगाइए इस पीमिचे झाया ढुख सकत दुख कुंसा है जो काम करने वाला है उसके हित को जबना उसके हित को मैफूज रखना ये नहीं की जिम्मधारी करूचे लेकिन सिर्फ अधिकारी पना दिखाना कि मैं अधिकारी हूं और अब मुझे ठीके आपके नि야म के हसाब से अगर है आप नियम के हसाब से हम कहीं नहीं बोल रहे हैं कि आप अपना नियम तोड़िएगा करके लेकिं इस तरह कि ये कागजी खाना पूर्टी करना और फिर है तो ये बोलना किने हम पूरों की यहरिंग लेंगे करके दो-दो-सा, 2300 रुपे कमाने वाले लोग उनको एक एक मेहना बंद करके रखना ये कौन जस्टिफाई करता है इसको और कौन उनके लिए लड़ा है कौन उनके लिए खड़े रह रह रहा है कोई नहीं खड़े रह रहा है यानि कि वो मजदूर को अगर है तो आज उनने 20,000 रुपे भी अगर उनने दुकान दरवाले को लगा दिये है तो उनको मजबूरां देना पड़ेगा मेरा एक सवाल है ये इतने बंद पीरट के दौरा अंक्या मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे साहब ने इनको कुछ पैसा दिये है क्या भारतिय जन्ता पार्टी के देविंदर फटनविस साहब ने ठीक है आपकी दुकान बंद है तो मैं आपको कुछ पैसा देता हूँ कलेक्टर साहब ने दिये है या लिवर डिपार्टमेंट ने इनको पैसा दिया है पैसा तो इन लोगों ने उल्टा इन लोगों को देना चाहिए कि तुम इतने दिन बंद थे हम तुमारे को पैसा दे रहे है लेकिन उल्टा उनके जेव से खीच के निकालना मेरे हिसाब से ये एक दड़बशाही है ये डिक्टेटरशिप के जैसा है हुकमशाही है और मैं औरंगाबाद के तमाम बेवपारियों से ये मिनंती करता हूँ ठीक है आज ये इतने सारे दुकानदार यहां पर आ रहे है ये अपनी लड़ाई लड़ा है लेकिन अगर आप आज इनके है अगर पूरा विवपारी वर्ग एक साथ मिलकर एक ताखत बनकर अगर नहीं खड़े रहा तो हो सकता है कि आज इनको छोड़ दिया जाएगा खल आपको पकड़ा जाएगा इसलिए हमने आज के दिन यहां पर आकर लेबर आफिस में बैठे हमने कलेक्टर साहब से बात क कोई सरकार की तरफ से उनको मदद नहीं आई थी कि हम दिये है पैसा तुमने क्यों दुकान खोले है करके किसी के पास से नहीं आया था अब दुकाने खुल गई है तो आप कल से तो लाइट का बिल शुरू हो जाएगा महानगर पाली का अपना टैक्स देना मांगना लड़ रहे हैं पूरा व्यापारी वर्ग आज अपने इतने दिन बंद थे आध दुबारा से बंद मनाईए और इनको ताखत देने के लिए यहां पर आईए वरना कल के दिन अगर यह रहेगा कि अगर तुम्हारे उपर आफाद आएगी तो कोई नहीं खड़े रहेगा त पार्टी नहीं होती है उसको नुकसान हो रहा है वो अपनी लड़ाई खुद लड़ रहा है लेकिन एक सवाल मेरा यह है प्रशासन से और सरकार से उद्धो ठाकरे सहाब मैं आप से ही पूछना चाहता हूँ मुझे यह बताईएगा कि अगर एक गरीब आदमी को जो 300 रु और दूसरे दिन जब हम उसका विरोध करते हैं तो फिर बन कर दी जाती है तो आप हमको सिस्टम बताइएगा कि आपके राज्य के अंदर किसको कहां पे मिठाई पहुचाने के लिए तैयार हम रोट के ओपर खड़े रहे हैं तो भीक मांगेंगे लोगों से लेकिन इसका म नीट से आते हैं कि सरकार प्रशासन हमारे हित में खड़े रहेगा लेकिन अगर इसी तरह कि अगर दादा की नीच चलती रही तो आप अपने हिसाब से चलिए हमारे हिसाब से चलिए